चैप्टर थ्री क्या है? CLASS TENTH का। पे, pairs of LINEAR EQUATION in two variables. Shiva और चंचल, आप लोग को चैप्टर पहले याद था या फिर इसे शुरू से पूरा कराना पड़ेगा, ये बताइए हमें। शिवा,
कौन सा चैप्टर सर?
चैप्टर थ्री जो है, हाँ, टू वेरिएबल्स वाला, कहाँ तक आप लोगों को कराया था, याद है?
लीनियर।
शुरू के तो कुछ क्वेश्चंस करा ही दिए थे मैंने।
थ्री पॉइंट वन का फर्स्ट क्वेश्चन करवाया था आपने।
हाँ सर, शुरू के करवाए थे आपने।
हाँ, तो थ्री पॉइंट वन का कौन सा क्वेश्चन?
फर्स्ट।
अच्छा चलो ठीक है। हाँ, आफ्ताब वाला, बिल्कुल सही, ये तो करा दिया था मैंने आप लोगों को। अब आगे चलते हैं। याद रखिएगा, LINEAR EQUATION in two variables में आपको क्वेश्चंस दो तरह से सॉल्व करने थे, दिखाने थे, शो करने थे। एक तो एल्जेब्रिकली और दूसरा ग्राफिकली, दोनों तरीके से आपको शो करने थे। सेकंड क्वेश्चन भी करा दिया था बेटा, रोमिला वाला याद होगा आपको, रोमिला और पेंसिल लेती थी और सोना, हाँ सोनाली वाला, ये भी क्वेश्चन आप लोगों को करा दिया।
यस।
प्रैक्टिस करिए घर पे, अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो भूल जाएँगे। हाँ, क्वेश्चन थ्री देखते हैं। देखो क्वेश्चन थ्री क्या कर रहा है कि the cost of two K G of apple and one K G of grapes on a day was found to be Rs one hundred sixty. मतलब कि दो केजी एप्पल और एक केजी ग्रेप्स, है ना, दोनों को अगर कंबाइनली देखें तो उसका प्राइस है वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज। अब क्या होता है कि एक महीने के बाद, after a month, the cost of four KG of apple and two KG of grapes is rupees three hundred. अब यहाँ वन केजी नहीं, यहाँ टू केजी एप्पल और वन केजी ऑफ ग्रेप्स था, यहाँ पे फोर केजी एप्पल और टू केजी ग्रेप्स का प्राइस एक महीने के बाद थ्री हंड्रेड रुपीज हो जाता है। हमें क्या करना है, इसी चीज को, सिचुएशन को एल्जेब्रिकली और जियोमेट्रिकली दोनों तरह से सॉल्व करना है। जो फर्स्ट क्वेश्चन था आफ्ताब वाला, जस्ट वैसा ही है। जैसा कि याद है, कॉस्ट ऑफ एप्पल हम पर केजी एक्स मान लेंगे और कॉस्ट ऑफ ग्रेप्स वाई, ठीक है। So two KG apple and one KG grapes cost one sixty, so two into cost of per KG of apple plus two one into cost per KG of grapes, क्योंकि हमने यहाँ पर, अ, पहली बार कितना था, टू केजी एप्पल था और वन केजी ग्रेप्स था, इसलिए टू और वन लिया है। और cost of per KG apple क्या था, हम लिया था हमने एप्पल के लिए क्या वेरिएबल लिया था, एक्स, तो टू इंटू एक्स, ठीक है। और प्लस ये जो cost of per KG grapes, तो ग्रेप्स के लिए वाई लिया था, तो वाई इंटू वन करेंगे तो वाई, वाई इंटू वन करेंगे, वाई को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई, तो two x plus Y is equal to one sixty is our first equation. समझ में आया शिवा आपको?
आगे देखिए, अब क्या होता है कि फोर के जी एप्पल है और टू के जी ग्रेप्स है और उसकी प्राइस थ्री हंड्रेड है, तो कोई दिक्कत नहीं। Four into x and two into y, तो four x plus two y equal to three hundred. अब इसको पूरे इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो सेकेंड इक्वेशन क्या बन जाएगा, two x plus y equal to one hundred fifty. तो फर्स्ट इक्वेशन हमारा क्या बना, two x plus y equal to one sixty, और दूसरा इक्वेशन क्या बन रहा है, two x plus y equal to one fifty. चलो आगे देखते हैं। Now plotting equations, two x plus y हमारा फर्स्ट है, two x plus y one hundred fifty ये सेकंड है। चलिए अब इक्वेशन फर्स्ट के लिए हम क्या करेंगे, किस तरह प्लॉट करेंगे, टू एक्स प्लस वाई था तो एक्स और वाई के लिए देखिए, एक्स और वाई को हम सॉल्व करते हैं। अब एक्स हम क्या करते हैं, let x equal to fifty और let x equal to sixty, यह हम मान लेते हैं। और ये कैसे हुआ वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखो हमको, अ, एक सेकेंड, इक्वेशन फर्स्ट हमारा two x plus y equal to one hundred fifty था, तो पहले इसी चीज को सॉल्व करना है हमें, जो ये है। तो हमने यहाँ x के लिए 50 में सपोज डेट मान लिया और y के लिए 60 माना, तो 2 इंटू फिफ्टी एक्स की जगह रखेंगे, पूरा का पूरा इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो y का हमको मिल जाएगा 50, और यहाँ x की जगह 60 पुट करेंगे तो y के लिए क्या मिल जाएगा, 30 मिल जाएगा, जैसे इक्वेशन है। So x is equal to 50 and y is equal to 50 is a solution. ये इसमें ऐसा हुआ, x के लिए 50 माना है और y के लिए 50 आया है, और दूसरे के लिए क्या होगा, x के लिए 60 और y के लिए 30। सेकेंड सॉल्यूशन है हमारा। अब इक्वेशन 2 को देखते हैं। इक्वेशन 2 में सेम उसी तरह करेंगे, two x plus y equal to one sixty है तो x के लिए 50 एंड 60, y के लिए 60 एंड 40 मानेंगे, ठीक है। तो x की जगह हमने 50 माना, सॉल्व किया तो y इक्वल टू 30 आ गया, y इक्वल टू 60 आ गया। उसी तरह अगर x के लिए, x के लिए 60 पुट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, y इक्वल टू 40 मिल जाएगा। देखिए, so x is equal to 50, so x is equal to 50 and y is equal to 60 is a solution. एक तो ये आ गया। So solution is 50 and 60 first है, और यहाँ पर बेटा वही है 60 एंड 40 सेकंड, तो 60 एंड 40 इज ए सॉल्यूशन। यहाँ पर देखो करना क्या था कि हमने एक बार 50 एंड 60 माना है और दूसरी बार क्या किया है, दूसरी बार हमने 50 और 60 ही माना है। दोनों बार ऐसा ही कुछ किया है हमने, x को वहाँ x को माना है और यहाँ भी x को माना है इसी तरह से सेकेंड इक्वेशन में भी, और इक्वेशन सॉल्व किया तो ये सॉल्यूशन निकला है। तो अब हम यहाँ देखेंगे जब सॉल्यूशन पूरा आ गया कि two x plus y equal to one fifty And two x plus y is equal to one sixty, ठीक है? और x के लिए फिफ्टी सिक्सटी, y के लिए फिफ्टी थर्टी, x के लिए फिफ्टी सिक्सटी, y के लिए सिक्सटी फोर्टी आया। अब इस इक्वेशन को ग्राफ पे हम शो करेंगे। देखिए तो अब बेटा ये y axis है, आपको एक चीज पता होगा, अगर अभी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नाइन्थ क्लास को कराई है, पिछली बार तो नाइन्थ को मैं करा नहीं पाया था, बहुत लेट से आए आप लोग हैं। तो कभी भी याद रखना y axis ये है, x axis ये है। X axis जब राइट में चलती है तो प्लस में, और ये ओरिजिन होता है, ये पॉइंट ओरिजिन है जीरो, ठीक है, और इसके लेफ्ट में जाएँगे तो माइनस होगा, नेगेटिव। अब y axis जब ऊपर होगा, ऊपर की ओर, तो पॉजिटिव में होगा, और नीचे आएगा तो नेगेटिव में हो जाएगा। क्लियर है? हमने देखो यहाँ 150 और यहाँ पे देखो क्या है कि 150 और 160 है, तो हम 10 10 का डिफरेंस लेंगे तो काम हमारा बनेगा। अब देखिए y axis 70 तक लिया है हमने, यहाँ भी 70 तक। अब देखो क्यों लिया है। अब देखो सबसे बड़ा डिजिट आपको इसमें क्या दिख रहा है, आया, एक मिनट रुकना भाई, हम आ रहे हैं, आप लोग वेट करना बेटा।
ही नहीं वो कान में ठेंगा लगा के बैठी हो क्या बोल रहे हैं।
सॉरी भाई, थोड़ा वो कमरा देखने आ गए थे रेंटर। चलो आगे चलते हैं। देखो भाई, तो मैंने कहा कि मैंने यहाँ वाई एक्सिस जो लिया है आपका, ये दिख रहा है आपको, और ये एक्स एक्सिस दिख रहा है आपको। तो हमने ये 70 का क्यों लिया है? 70 का इसलिए लिया है क्योंकि ये जो वेरिएबल्स जो हमने एक्स की वैल्यू हो या वाई की वैल्यू है, ये 60, मैक्सिमम 60 है, 60 है इसलिए एक हमने यूनिट अधिक ले लिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, प्लॉटिंग करेंगे। देखो सबसे पहले हम देखेंगे कि, अ, two x plus y minus one sixty equal to zero. Two x plus y, अगर इसको इधर ले आएँगे बेटा तो प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, और उधर क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं है तो जीरो लगा देंगे। तो अब इसके लिए क्या करेंगे, इस पॉइंट्स को देखेंगे हम लोग, देखते जाइए। ये जो पॉइंट है ये कौन सा है, 60 का है ना, ठीक है, और ये पॉइंट कहाँ है, 30 का। ये देखिए आप पहले, ये है हमारा 30 और ये है 60, ओके। तो याद रखना पहले हम 60 लिखेंगे क्योंकि आपने जैसे कि, अ, क्या कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ी होगी, अगर नहीं पढ़ी होगी तो मेरी वीडियो आज आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग को बिल्कुल समझ में आएगा, ग्राफ बिल्कुल समझ में आ जाएगा। पहले जो कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं तो पहले एक्स की, एक्स की वैल्यूज लिखते हैं। तो एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स एक्सिस पे ये पॉइंट कहाँ आ रही है, एक्स पे है ना, एक्स पे 60 आ रही है तो 60 आ रहा, और वाई एक्सिस पे क्या है हमारा 30, तो बाद में लिखेंगे। तो इस पॉइंट को लिया हमने। उसके बाद क्या है बेटा दूसरा 50 50 है ना, इसको हम पहले दिखा रहे हैं, इसको 50 50 पहले आप फिर से देखो, मैं और ज्यादा क्लियर हूं। ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन निकला था, याद होगा, two x plus y equal to one fifty. बेटा अगर हम वाई वन फिफ्टी को इधर ले जाएं तो ये प्लस था तो माइनस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो, तो two x plus y minus one fifty equal to zero हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखो एक्स के लिए 50 और 60 है, ठीक है, एक्स के लिए 50 60 है और वाई के लिए 50 30 है। तो देखिए अब हम two x plus y minus one fifty को लेंगे तो यहाँ देखेंगे ये है हमारा 30 और ये है 60। देखिए 30 और 60, एक्स और वाई बाद वाला है ना, एक्स और वाई, एक्स का 60 है और वाई का 30, ये बाद वाला है, ठीक है। और पहला क्या है 50 50, तो देखो ये हमारा वाई का 50 आया, और ये हमारा x का 50 हो गया ना। तो ये पहला वाला इक्वेशन का हमने बना दिया, आपको समझ में आ रहा होगा। अरे यार क्या आप डिस्टर्बेंस, एक मिनट बेटा रुको। आप लोग एक बार आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की वीडियो जो मैं आज रात को अपलोड करूँगा तो जरूर देखना, अगर वो नहीं देखोगे तो ये जो ग्राफ वाला है ना आपको कम समझ में आएगा, और वो देखते हैं ग्राफ समझ में आ जाएगा आपको। तो देखिए हमारा फर्स्ट इक्वेशन क्या था, two x plus y equal to one fifty था ना, और ये फिफ्टी इंटू सिक्सटी है। तो यहाँ पर देखिए एक पहला है फिफ्टी एंड फिफ्टी पहला, और दूसरा सिक्सटी एंड थर्टी है। तो पहला fifty and fifty, x fifty y fifty, तो देखेंगे एक्स का फिफ्टी यहाँ, वाई का फिफ्टी यहाँ है, एक्स का फिफ्टी है, इस पॉइंट को हम मेजर करेंगे, कर लिया, और वहां फिफ्टी फिफ्टी लिख दिया। दूसरा क्या है हमारा सिक्सटी थर्टी है ना, तो एक्स का सिक्सटी है, वाई का, वाई का कितना है थर्टी है, तो एक्स का सिक्सटी देखो कहाँ है, एक्स का सिक्सटी ये रहा और वाई का थर्टी ये रहा, तो ये जहां इंटरसेक्ट करेंगे उस पॉइंट को लेंगे। और ये फर्स्ट इक्वेशन के लिए क्या, ये लाइन ड्रॉ कर देंगे दोनों पॉइंट को मिलाते हुए, ये फिफ्टी फिफ्टी, ये सिक्सटी थर्टी, और ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया two x plus y minus one fifty equal to zero. ये तो पहला बन गया। दूसरे का भी बेटा उसी तरह करेंगे। दूसरे का पहला क्या है हमारा फिफ्टी सिक्सटी है ना, देखो फिफ्टी सिक्सटी, तो एक्स फिफ्टी है और वाई थर्टी, वाई सिक्सटी है, तो एक्स का फिफ्टी क्या रहा, ये रहा, और y का 60 कहाँ रहा? X का 50 ये गया, ये रहा ना, और y का 60 कहाँ गया? ये, और ये यहाँ पर दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस पॉइंट पे, तो ये हमने वहाँ 50 60 लिखा। उसके बाद x का 60 y का 40, तो x का 60 लेकर के जाएँगे यहाँ तक, और y का 40 यहाँ से यहाँ तक आया, इंटरसेक्ट किया। तो ये जो दोनों पॉइंट को मिलाएँगे ये सेकेंड इक्वेशन है। वो सेकेंड इक्वेशन क्या है? Two x plus y minus one sixty equal to zero. Chanchal, Ayush, तुम लोग को समझ में आया कि नहीं? सिवा ये बताओ।
सर एक बार फिर से समझा दो सर।
रुको,
थोड़ा थोड़ा आया सर समझ।
कुछ भी नहीं है यार, तुम लोग है ना कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ी नहीं ना आप लोगों ने पिछले क्लास में, इसलिए दिक्कत हो रही है। अभी मैंने आज ही पूरा एक दिन में पूरा चैप्टर खत्म कराया उनका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, वो सारे देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे, अच्छा ये समझ में आया कि नहीं, पहले ये बताओ कि हमारे ये दो इक्वेशन निकला है, ये समझ में आ रहा है आयुष? तो ये बताओ, ये समझ में आ गया तो मेरी मेहनत कम लगेगी फिर। पहला इक्वेशन ये है और दूसरा इक्वेशन ये, दो इक्वेशन हो गए ना। तो पहले इक्वेशन को बेटा पहले ग्राफ पे दिखाएँगे और फिर दूसरे को, ये दोनों को हमको ग्राफ पे दिखाना है।
हाँ यस।
हमने क्या किया, अब देखो यहाँ पे जो मैक्सिमम नंबर क्या है, मैक्सिमम जो वैल्यू है वो 60 है, और इस चारों में भी देखो मैक्सिमम 60 ही है, ठीक है। और आपको दिख रहा हो कि 10 का डिफरेंस है, तो ग्राफ जब बनाएँगे तो 10 के डिफरेंस वाला बनाएँगे। तो हमने क्या किया, और जब भी आप ग्राफ पे बनाओगे तो एक वाई एक्सिस हमेशा वर्टिकल होती है, ऊपर से नीचे की ओर होती है, ठीक है। ये वाई एक्सिस ऊपर से नीचे की ओर होगी, वर्टिकल। तो जीरो से लेकर के, और जीरो जो होता है ना, जहाँ वाई और एक्स एक्सिस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, काटते हैं, ये एक्स हो गया, ये वाई काट रहा है, उसको जीरो मानते हैं, ठीक है। अब ये एक्स एक्सिस हमेशा हॉरिजेंटल मतलब कि स्लेंटिंग होती है। एक्स का ये जो है जब राइट में चलता है नंबर लाइन की तरह तो पॉजिटिव होगा और लेफ्ट में होगा तो नेगेटिव। उसी तरह अब ये जो वाई एक्सिस है ऊपर होगा तो सारे पॉजिटिव वैल्यूज होंगे और नीचे जाएगा तो नेगेटिव होगा। हमने 10 का डिफरेंस रखा है, आपको दिख रहा होगा हर जगह। अब हमारा काम स्टार्ट होता है। टू एक्स प्लस वाई, हमारा फर्स्ट इक्वेशन क्या था, two x plus y equal to one fifty था ना। तो हमने क्या किया कि 150 को बेटा इधर लेके आएँगे तो माइनस वन फिफ्टी हो जाएगा और इक्वल टू क्या हो जाएगा लास्ट में जीरो, ठीक है, ओके। अब क्या है, अब इसको हम शो करते हैं। हमारा फर्स्ट इक्वेशन है two x plus y minus one fifty equal to zero, ठीक है। अब इसमें आप देखो फर्स्ट में क्या है हमारा, एक्स और वाई इस तरह लेकर के चलते हैं। एक्स 50 है, वाई भी 50 तो पहले हम देखेंगे एक्स एक्सिस पे कहाँ पर 50 है, ये रहा, और वाई पे कहाँ है, ये रहा। तो वाई वाले को हॉरिजेंटल लेके जाएँगे और एक्स वाले को वर्टिकल लेके जाएँगे स्केल से, और मेजर करेंगे, जहाँ इंटरसेक्ट होगा वो पॉइंट ले लेंगे। ठीक है, पहला समझ में आया आपको? दूसरा बेटा क्या है, 60 30, तो एक्स का 60 और वाई का 30। एक्स का 60 देखो कहाँ है, ये रहा ना, ऊपर लेके जाएँगे, और वाई का 30 कहाँ है बेटा, ये वाला, ये रहा, इस पॉइंट को इंटरसेक्ट किए। अभी दो पॉइंट मिल गए ना, दो पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन बना देंगे और उसके आगे लिख देंगे 60 30 इस पे दिखाया हमने और इस पे 50 50 दिखाया, बात खत्म। So two x plus y minus one fifty equal to zero, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन का लाइन ड्रॉ हो गया। ठीक है, अब सेकंड वाले का देखते हैं। सेकंड वाला क्या है, two x plus y minus one sixty equal to zero. देखो तो पहला क्या है, 50 एंड 60, और पहले के 50 एंड 60 में एक्स का 50 है और वाई का 60 है। और विश्वास रखिए ये ऑनलाइन में ही समझ में आता आपको, मैं बोर्ड पे बना के है ना पागल हो जाऊँगा फिर भी समझ में नहीं आएगा आपको, ग्राफ पेपर पे ही समझा सकता हूँ मैं इसे। एक्स का 50 वाई का 60, पहले एक्स के 50 पे चलेंगे, ये रहा 50, और वाई का 60 कहाँ है ये, तो वाई के 60 को हॉरिजॉन्टली बढ़ा दीजिए और वाई के 50 को बढ़ा दीजिए, पहला पॉइंट 60। अब दूसरा क्या 60 40 है ना, तो पहले एक्स का 60 ऊपर तक लेके जाएँगे और वाई का 40 लेकर के जाएँगे, कहाँ इंटरसेक्ट रहे हैं ना, तो ये रहा। इन दोनों लाइन को मिला करके, इन दोनों लाइनों को मिला करके हमने एक लाइन, हाँ लाइन ड्रॉ कर दिया और ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन का line, two x plus y minus one sixty equal to zero. समझ में आया आप लोग को ये? अब तो आ ही गया होगा। शिवा भाई मौन व्रत है क्या?
हम्म सर आ तो रहा है।
सर आ गया।
अरे ये मेरी बात सुनो, ये फोन पे नोट्स निकालना, मेरे वीडियो का मन करे तो बाद में देख लेना, तुम्हारी इच्छा, और इसके सारे सॉल्यूशन को जब देखोगे ग्राफ पे और ग्राफ पेपर पे खुद से एक भी बनाओगे तो समझ में आएगा।
लेकिन ज्यादा नहीं।
ठीक है, आगे चलिए। उसी तरह एग्जाम्पल थ्री है, देखिए two rails are represented by the equation x plus y minus four equal to zero, ठीक है, and two x plus four y minus twelve equal to zero. इसको ज्योमेट्रिकली सॉल्व करना है, कुछ भी नहीं करना है, ग्राफ लिया हमने, सब कुछ कर देंगे दो मिनट के अंदर। पहले सॉल्व करते हैं। हमारे पास दो इक्वेशन भैया ये पहले से दिया गया है, ये फर्स्ट इक्वेशन है और यह है हमारा सेकेंड इक्वेशन। तो अब इसको इक्वेशन बनाने के लिए x plus two y minus four equal to zero के लिए क्या करेंगे? अब माइनस फोर को बाहर ले जाएँगे तो प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है? यहाँ पर भी माइनस ट्वेल्व को बाहर ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा? प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। अब ये इक्वेशन बन गया, क्योंकि हमको तो ग्राफ पे भी तो शो करना है, और इस फॉर्म में नहीं होगा तो कैसे इसको करेंगे? हमको एल्जेब्रिकली भी इसको शो करना है। हमारा फ़र्स्ट इक्वेशन ये है। फ़र्स्ट इक्वेशन के लिए देखिए वेरिएबल्स किस तरह निकलेंगे। हमने x के लिए ज़ीरो माना है, दिख रहा है, और y के लिए भी ज़ीरो माना है। जब x के लिए ज़ीरो तो y के लिए भी ज़ीरो माना है। देखिए तो ज़ीरो पुट किया है तो y to आ गया है, और जब यहाँ y के लिए ज़ीरो माना है तो x four आ गया है। तो यहाँ पर सोल्यूशन क्या होगा? X तो ज़ीरो है, y to है, तो ज़ीरो एंड टू सोल्यूशन, और यहाँ पे x four है, y zero है, तो four and zero solution.
Sir
हाँ
यहाँ जीरो ही मानना जरूरी है एक्स और वाई को।
हाँ हाँ मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ x के लिए ज़ीरो पुट किया है ना, तो y के लिए भी ज़ीरो ही पुट करेंगे, ठीक है? अगले इक्वेशन में हम चेंज कर सकते हैं, ज़ीरो ही पुट करना है आपको। अब देखो मैं और आपको क्लियर करता हूँ। अब सेकेंड इक्वेशन में भी हमने वैसा ही किया है। अब देखो क्यों, एक सेकेंड, इन सबों की वैल्यू क्या थी? ज़ीरो थी ना इक्वेशंस की, ज़ीरो थी, इसलिए हमने यहाँ x और y की वैल्यू भी ज़ीरो ही पुट की है। यहाँ भी x और y और यहाँ भी x और y की जगह पे हमने ज़ीरो ही पुट किया है। तो पहले वाले में क्या आया था? ज़ीरो टू फोर ज़ीरो, और दूसरे वाले में क्या है सेकेंड इक्वेशन में? Zero three six zero, zero three six zero. तो दो इक्वेशन हमको मिल गई। अब उसको लेके ग्राफ पे शो कर देंगे। देखो ग्राफिकली शो करना कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन एल्जेब्रिकली में आपको प्रॉब्लम है तो इसको अभी ऑफलाइन क्लास कल स्टार्ट करेंगे, आज तो बारिश के चलते नहीं की, तो वहाँ पर जरूर आपको बताया जाए और अच्छी तरह से। अब दो इक्वेशन है, आप लोग तो बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं, आप लोग को पता ही होगा। फर्स्ट इक्वेशन हमारा ये रहा, सेकंड हमारा ये रहा। तो यहाँ पहला ज़ीरो एंड टू, दूसरा फोर एंड ज़ीरो। तो पहला ज़ीरो एंड टू को लेंगे बेटा, ज़ीरो हमारा हमेशा ये लाइन होता है, और टू, ज़ीरो एंड टू ये रहा पहला। X plus two y equal to four, first equation है ना इसके लिए, तो ज़ीरो एंड टू ये रहा, क्योंकि ज़ीरो ये है ही और वाई एक्सिस का टू। पहला ज़ीरो मतलब कि x का ज़ीरो, x का ज़ीरो यही है तो है ना, इस पे कहाँ ज़ीरो, ये वाला है, ऊपर बढ़ा दिया, और y का टू कहाँ है, यहाँ पर है, तो इसी लाइन पे होगा, इसलिए ज़ीरो एंड टू यहाँ पुट किया हमने।
दूसरा क्या है? फोर एंड ज़ीरो तो बेटा फोर एंड ज़ीरो तो याद रखिएगा फोर आपका पहले एक्स का आएगा ना तो फोर ये आ गया। और ज़ीरो अगर आप इसमें देखें वाई एक्सिस का ज़ीरो कौन सा होगा? ज़ीरो तो सबके लिए यही लाइन होता है तो वाई का ज़ीरो यहाँ बढ़ा देंगे। तो यहाँ जहाँ फोर होगा, वहीं पर फोर एंड ज़ीरो भी हो गया। तो ये लाइन मेजर कर दी हमने तो ये हमारा फ़र्स्ट इक्वेशन का बन गया। उसके बाद आ रहा है zero and three and six and zero तो एक्स का ज़ीरो कहाँ है? एक्स का ज़ीरो यहाँ है, इसको ऊपर बढ़ाएँगे और थ्री कहाँ है? ये रहा वाई का, मिला दिया। उसके बाद सिक्स एंड ज़ीरो तो पहले हम एक्स का सिक्स पे जाएँगे और ज़ीरो तो यही लाइन है, आगे बढ़ा देंगे तो रहा। तो यहाँ पे सिक्स एंड ज़ीरो और यहाँ पे ज़ीरो एंड थ्री मिला दिया तो ये सेकेंड इक्वेशन का ग्राफ बन गया। अब x plus two y equal to four and two x plus, ये तो सेम वही चीज़ को दिखा रहा है ना, दो बार मैंने गलती से कर दिया। अब देखो 3.2 का two question second on comparing the ratio a1 a2 b1 b2 c1 c2 find out whether the lines representing the following pairs of linear equation intersect at a point parallel or coincident. कहा जा रहा है कि ये जो लाइंस हैं इन पेयर्स को शो करने वाली LINEAR EQUATION में intersect at a point parallel और कोइंसिडेंट ये एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी, एक दूसरे के पैरेलल हो जाएँगी, ठीक है? पैरेलल हो जाएँगी या कोइंसिडेंट रहेंगी। पैरेलल या कोइंसिडेंट सेम ही बात है। क्या होगा? चलो देखते हैं। तो इसी फॉर्म में हमको क्वेश्चन कुछ दिया गया है। पहला है बेटा कि 5x minus four y plus eight equal to zero और दूसरा इक्वेशन है फ़र्स्ट क्वेश्चन के लिए seven x plus six y minus nine into zero. तो आपको पता है five x plus four y plus eight equal to zero लिख दिया और इसका मैंने इसको भी उसी तरह लिख दिया, सेकेंड इक्वेशन लिया हमने, आगे करते हैं इसका काम। Comparing with a one x plus b one y plus c one equal to zero, इस तरह हमने किया। तो ए वन एक्स की वैल्यू कितनी है? फाइव, वाई की बी मतलब कि बी वन की वैल्यू कितनी है? माइनस फोर, और सी की वैल्यू कितनी है? एट है ना। तो ए बी सी हमने अपना ले लिया, ठीक है। पहले इसी साइड को करेंगे। अब a one upon b a two, b one upon b two, c one upon c two, इसी तरह है ना।
अब इसमें देखिए दूसरे वाले का seven x plus six y minus nine है, तो सेवन ए के लिए seven x, C B two के लिए सिक्स और सी टू के लिए माइनस नाइन। तो ए बी सी माने A two B two C two, A one B one C one, इसकी वैल्यू मिल गई। तो ए वन बटा ए टू तो फाइव बटा सेवन दिख रहा है आपको। बी वन बटा बी टू तो बी वन क्या था माइनस फोर और सिक्स, तो minus four upon six B two ये, और एट अपॉन माइनस नाइन। तो ए वन बटा A two, B one by B two, C one by C two हमने लिख दिया। अब सॉल्व करेंगे। अब देखो ये तो बेटा कट नहीं सकता, ये कट सकता है तो टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स कर लिया, ये भी कट, ये भी नहीं कट सकता तो माइनस एट बाई नाइन जैसे कहते तैसे लिख दिया। Since A one and A two by A two is not equal to B one by B two, A one by A two क्या है फाइव बाई सेवन और B one by B two क्या है माइनस टू बाई थ्री है, तो ये इक्वल नहीं है। So have unique solution, therefore the line that represent the linear equation intersect at a point. यहाँ देखिए क्या है, कहा जा रहा है कि इसका एक यूनिक सॉल्यूशन निकलेगा। A one by A two and B one by B two दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है, और जब इक्वल नहीं है तो हम इसको क्या करेंगे, किसी न किसी पॉइंट पे, therefore the lines that represent the linear equation intersect at a point. तो ये किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे, मतलब कट करेंगे उसको, ठीक है, कभी भी एक लाइन पे दोनों नहीं आएँगे, इंटरसेक्ट करेंगे। तो तीन क्वेश्चन कहा जा रहा था ना कि ये किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे, पैरेलल रहेंगे या कोइंसिडेंट रहेंगे। तो हमने देखा कि ये एक पॉइंट पे ये जो लाइंस हैं इंटरसेक्ट करेंगे। मतलब हमें क्या करना था, ये दो हमें इक्वेशन दिया गया था, दोनों इक्वेशन को देखना है कि इस इक्वेशन की लाइन और इस इक्वेशन की लाइन जब जाएगी तो क्या करेगी, वो एक दूसरे के पैरेलल। देखो यहाँ पर क्या था पहले वाले में ग्राफ में, ये देखो दोनों इक्वेशन की लाइन एक दूसरे के पैरेलल है ना, है ना पहले। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि ये पैरेलल रहेगी या एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी या कट करेगी, तो एक पॉइंट पे ये कट करेगी इसके हिसाब से। अगर आप लोग को नहीं समझ में आ रहा है ज्यादा तो एक काम करते हैं, कल ऑफलाइन में ही इसको कंटिन्यू रखते हैं तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा आप लोग को, ठीक है। आज यही क्लास एंड करते हैं, फिर कल मैं आप लोग को इसको है ना ऑफलाइन में समझाऊंगा, हो सकता है ऑनलाइन में आपको समझ में नहीं आ रहा।